नमस्कार प्यारे चात्रों मैं सचिन कौमार एक बार फिर से आप सभी आपने यूट्यूब चैनल मदर्स एजुकेशन पॉइंट मैं स्वागत करदा हूँ प्यारे दोस्तों मैं एक बार फिर हाजेर हूँ आप सबके सम्मुख algebra के basic formula के concept के भाग second के साथ तो पहले भाग में हमने चार basic formula के description के बारे में हमने जानकारी पराप्त की थी तो चलिए अब हम उसी video को आगे बढ़ाते हुए next सभी बाकी बचे हुए formula के basic concept के बारे में जानकारी पराप्त करते हैं तो हमारा अगला formula है पांच मां यदे x plus 1 upon x बराबर 1 हो तो x q बराबर minus का 1 होता है यानि आपका formula यदि x plus 1 upon x बराबर plus 1 होगा तो x q का 1 minus 1 होगा similar इसी का दूसरा formula है यदि x plus 1 upon x बराबर minus 1 तो x q बराबर plus 1 होगा प्यारे दोस्तों आप देख रहे होंगे यहाँ पर x plus 1 upon x का मान पिलस 1 है तो x q का मान minus 1 है यहाँ पर x plus 1 upon x का मान मान पिलस 1 है तो इन formula के पीछे छुपे हुए basic concept के बारे में हम जानकारी लेते हैं चलिए कैसे होगा यह हमें दिया है x plus 1 upon x बराबर 1 पटे में हम 1 मानेंगे और इस संख्या का LCM लेंगे एक और x का LCM आएगा x एक का भाग देंगे x में x बार याएगा x का गुड़ा x में करेंगे तो x into x x square plus x का भाग x में देंगे एक बार एक का गुड़ा एक में 1 बराबर 1 क्रोस मल्टिप्लिकेशन होगा तो 1 का गुड़ा करेंगे कोई फरक नी पड़ेगा x square plus 1 x का गुड़ा एक में करेंगे तो यह आपका होगा x अब मुझे x q बराबर minus 1 लाना है कुछ देर के लिए अगर मैं इस minus 1 को इधर ले आँँ तो यह होगा आएगा आपका x q plus 1 और बन को मैं बन का q लिख सकता हूँ यानि मुझे मान क्या आत करना है यह आपका XQ प्लस बन का Q इसका मुझे मान गयात करना है क्या आएगा तो चलिए देखते हैं XQ प्लस बन का Q यह आपका formula हो जाएगा अगर इस पूरी value को A मालू और इसे B मालू तो AQ प्लस BQ और आपको formula पता है AQ प्लस BQ का formula होता है A प्लस B bracket में A square plus B square minus kla A B तो AQ प्लस B Q का formula लगाते है A प्लस B into bracket में A square plus B square बन का square बन रहाएगा minus A into B X plus 1 into X square plus 1 का मान मुझे दिया हुआ कितना दिया है X पुट कर दूंँगा minus X एकम x x में से x घटाएंगे तो हमें कितना मिलेगा 0 और 0 का किसी भी संख्या में गोड़ा करेंगे तो पूरे संख्या क्या हो याएगा 0 यानि x q पिलस 1 का q 1 रहेगा बरावर 0 ये पिलस का 1 जब बरावर की दूसरी तरफ याएगा तो आपका क्या हो याएगा माइनस 1 तो आपका फॉर्मूला प्रूफ हो गया x q बरावर माइनस 1 similarly यही concept इसमें लगेगा क्या होगा हम x पिलस 1 अपॉन x बरावर माइनस 1 लिखेंगे बटे बन मानेंगे LCM लेंगे LCM बन और x का कितना आएगा x बन का भाग देंगे x में x बार याएगा x का गुणा x में तो x into x x स्केर पिलस x का भाग देंगे x में एक बार एक का गुणा एक में करेंगे तो 1 एकम 1 बरावर माइनस का 1 क्रॉस मल्टिप्लिकेशन होगा तो यहाँ पर x स्केर पिलस 1 x एकम x लेकर चिंद माइनस का अब इस बन को मैं इधर लेके आऊंगा तो यह हो जाएगा आपका x q माइनस बन बरावर चीरो इसे चाहो तो मैं बन का q भी तो लिख सकता हूँ तो मुझे जो मान गयात करना वो x q माइनस बन का q इसका मान गयात करना है पिलस b स्क्वेर पिलस a b तो लगाते हैं a q माइनस b q का फॉर्मूला इसमें a माइनस b ब्रेकेट में आपका a स्क्वेर पिलस b स्क्वेर माइनस अब माइनस वाले में क्या होता है यहाँ पिलस का होता यह ध्यान रखना है बहुत याद mistake होती ही, यहाँ पर plus a into b, तो x q minus 1 का q 1 रहेगा, x minus 1, x square 1 का square बन रहेगा, x square plus 1 का मान मैं और रेडी निकाल चुका हम कितना होगा, minus x plus x से कम x इसे जोड़ेंगे, आपस में यह 0 0 का गोड़ा किसी भी संख्या में करेंगे तो वो आप 0 हो जाएगी, minus 1 उदर हे आएगा, तो यह पूरी संख्या आप की हो जाएगी, plus 1, तो x q बराबर, plus 1, तो देखा आपने दोस्तों, यह दोनों फॉर्मूले आपके proof हो गए, चलते हैं, next फॉर्मूले की ओर चलिए, तो अगला फॉर्मूला है हमारा, यदे x plus बन अपॉन x बराबर a, तो वो आप से मान पूछेगा पेपर में x minus बन अपॉन x का यदे x plus बन अपॉन x बराबर a है, तो x minus बन अपॉन x का फॉर्मूला होगा square root में a square minus का 4 यह आपका फॉर्मूला होगा सेम इसी की तरीके से आपका दूसरा फॉर्मूला है, फॉर्मूला नम्मर 8, यह दे x minus 1 अपॉन x बराबर a दिया है, तो वो आप से मान पूछेगा, या फॉर्मूला होगा आपका, x plus बन अपॉन x का, तो x plus बना पॉन X बराबर होगा square root में A square plus 4 यहाँ minus है तो यहाँ minus 4 है यहाँ plus है तो यहाँ plus 4 है वस थोड़ा सा अंतर है plus minus 9 का बागी ज्यादा तर formula एजट यही रहेंगे तो समझते इनके पीछे छपे हुए basic concept को कैसे आया मुझे दिया था X plus 1 upon X बराबर A मान गयात करना है मुझे X minus 1 upon X का तो अगर मैं इसे A मालू और इस पूरी value को B मालू तो A minus B का holy square होता है वो A plus B के पदों में क्या formula होता है A minus B का holy square A plus B के holy square के पदों में तो A plus B का holy square minus 4 A B तो यह वाला formula हम इसमें apply करेंगे A minus B का square बराबर A plus B का square यानि X plus 1 upon X का holy square minus 4 into A into B B का मान 1 upon X इससे यह कट गया X plus 1 upon X का मान दिया हमें A और आपको पता ही है बर्ग जब दूसरे पच्छ में आता है तो वो क्या बनता है बर्ग मूल बनता है तो X minus 1 upon X बराबर square root में इसका मान है A A square minus का 4 एकम 4 तो यह आपका formula प्रूफ हो के आ गया X minus 1 upon X बराबर square root में A square minus के 4 similar next formula है इसे देखते हम अब मुझे मान दिया है X minus 1 upon X का और formula गयात करना है मुझे X plus 1 upon X का तो X plus 1 upon X का square X minus 1 upon X के पदों है यानि कि A plus B का square A minus B के पदों है तो A plus B का square बराबर A minus B का square plus 4AB तो लगाते हैं A plus B का square बराबर यानि X plus 1 upon X का square बराबर X minus 1 upon X का square plus 4A into B इससे ये कटे आएगा X minus 1 upon X का मान मुझे दिया हुआ है कितना A तो यहाँ पर हो जाएगा A square value put up कर देंगे plus 4A कम 4 ये बर्ग जब दूसरे पच्च में आएगा तो आपका बर्गमूल बन जाएगा तो X plus 1 upon X का मान आएगा square root में A square plus 4 तो प्यारे दोस्तों आपने देखा इन फॉर्मूलों को हमने basic concept की साइथा से proof किया उम्मीद करता हूँ आप सभी को मेरे ये basic video पसंद आ रहा होगा तो अगर आप सभी को ये video पसंद आ रहा है तो please मेरी video को like करें और मेरे channel को subscribe करें और bell notification को दवाएं ताकि मेरी आने वाली नई video को update आप तक पहुंसता रहा है तब तक के लिए जय हिंद जय भारत